नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राकेश और आप देख रहे हैं go to online. तो कुछ भाइयों के कमेंट होते हैं कि हमारा mobile number हमारे खाते के साथ link है, लेकिन जब हम अपने खाते को किसी upi app से जोड़ते हैं, चाहे फ़ोनपे हो, Google पे हो, Amazon पे हो, कोई भी upi app हो, उससे अगर हम account को link करते हैं तो हमारा account link नहीं हो पाता है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं कि अगर आपका mobile number आपके खाते के साथ link है, फिर भी आप किसी भी upi app में अपना account link नहीं कर पा रहे हो, तो इसके पीछे क्या रीज़न है। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो वीडियो के नीचे आपको लाल रंग में सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उसको दबा करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को ऑल पर सिलेक्ट कर दें ताकि ऐसी जानकारियाँ आपको भविष्य में मिलती रहें। तो देखिए, जब हम किसी भी upi app में अपना Bank account link करते हैं सिम सेलेक्ट करने के बाद में, तो हमारी सिम से एक मैसेज जाता है जो हमारी डिवाइस को वेरीफाई करता है। और कुछ ऑपरेटरों में तो वो जो है मैसेज आ, उसी प्लान से चला जाता है जिस प्लान को आपने एक्टिवेट करके रखा है। जैसे हम बात करें jio की, तो jio में आपका कोई भी फ्री प्लान चल रहा है तो वो मैसेज आसानी से चला जाएगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन कुछ ऑपरेटर ऐसे हैं कि आपके फ्री प्लान के जो मैसेज मिलते हैं आपको फ्री प्लान के अंदर, उससे वो मैसेज नहीं जाता है। तो jio के अलावा बाकी ऑपरेटरों में क्या होता है, जैसे मान के चलिए हमने कोई भी फ्री प्लान ले रखा है, उसमें हमें कॉलिंग भी फ्री मिल रही है, एसएमएस भी फ्री मिल रहे हैं, डेटा भी फ्री मिल रहा है, लेकिन उस प्लान से जब हम अपना Bank account किसी भी upi app में link करते हैं तो link करने से पहले हमारी सिम से एक मैसेज जाता है जो हमारी डिवाइस को वेरीफाई करता है, तो वो मैसेज उस प्लान से नहीं जा पाता है। और वह मैसेज जाने के लिए हमारे मेन बैलेंस में कुछ बैलेंस होना ज़रूरी है और फ्री प्लान में मेन बैलेंस ज़ीरो रहता है, तो इस वजह से वो मैसेज नहीं जा पाता है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, जैसे आपका बीएसएनएल का मोबाइल है और आपने कोई भी फ्री प्लान ले रखा है तो डिवाइस वेरिफिकेशन उस प्लान से नहीं होगा, आपको दस बीस रुपये का अलग से टॉपअप करवाना होगा ताकि आपका मेन बैलेंस में कुछ बैलेंस मेंटेन हो जाए। और जैसे ही आप डिवाइस वेरिफिकेशन करोगे तो डिवाइस वेरिफिकेशन का जो एसएमएस चार्ज होता है वो आपके मेन बैलेंस से कटेगा और आपका डिवाइस वेरिफिकेशन हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो आपको अलग से दस रुपये या बीस रुपये का टॉपअप करवा लेना है। और अगर आप कोई भी फ्लैक्सी सिम यूज करते हो, आप रिटेलर हैं, तो उस सिम से भी डिवाइस वेरिफिकेशन नहीं होता है। तो उसमें आपको कंपनी के दिए गए प्लान से आ, कोई लेना देना नहीं है। कंपनी उसमें एसएमएस भी देती है आपको फ्री में और कॉलिंग भी देती है। लेकिन अगर डिवाइस वेरिफिकेशन करना है, account link करना है, या आप उस लापू सिम से या फ्लैक्सी सिम से कोई भी upi app चलाते हो तो उसमें आपको डिवाइस वेरिफिकेशन के लिए अलग से रिचार्ज कराना होगा। और जैसे ही आप कोई भी अलग से रिचार्ज करा लेते हो तो आपका डिवाइस वेरिफिकेशन हो जाएगा और आपका Bank account आसानी से link हो जाएगा। तो ये थी छोटी सी जानकारी, पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि ऐसी जानकारियां आपको भविष्य में मिलती रहें। तो फिर मिलूंगा किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।